हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में RSI divergence और प्राइस एक्शन इन दोनों के ऊपर बात करेंगे। हम देखेंगे कि RSI divergence और प्राइस एक्शन को यूज करके कैसे आप अपना ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हो, कैसे आप अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हो और कैसे आप अपने ट्रेडिंग डिसीजन से प्रॉफिट बना सकते हो। तो यहाँ पे आपको चार्ट पे दिख रहा होगा, ये जो नीचे में है वो आपका RSI का DIVERGENCE है। मतलब RSI divergence का मतलब है कि RSI का जो इंक्लिनेशन है वो किस तरफ है, वो आपका नीचे साइड की तरफ है या ऊपर साइड की तरफ है। वहीं प्राइस का उसी टाइम पे क्या रिएक्शन आता है। तो अगर हम इस पर्टिकुलर टाइम पे देखें, जब भी आपका ये हाई बना है और ये हाई बना है, अगर हम इस दोनों को ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पे आपका एक स्ट्रेट लाइन यानी एक फ्लैट लाइन बनता है। वहीं अगर हम सेम टाइम पे RSI को ज्वाइन करते हैं इस पॉइंट और इस पॉइंट पे, तो यहाँ पे देखिए आपका जो लाइन बन रहा है वो नीचे साइड की तरफ जा रहा है, यानी RSI divergence आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है। RSI का DIVERGENCE आपका इस तरीके से बन रहा है जो कि नीचे साइड की तरफ जा रहा है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, RSI divergence को प्राइस फॉलो करेगा और प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जाएगा, या फिर प्राइस आपका फ्लैट रहेगा या फिर ऊपर साइड की तरफ जाएगा। और यही पता करना यहाँ पे डिफिकल्ट होता है, आसानी से आप जज नहीं कर सकते कि इसके बाद प्राइस कैसा रिएक्ट करेगा। और यही डिफिकल्ट सिचुएशन को मैं आपको इस वीडियो में आसान तरीके से बताने जा रहा हूं ताकि आप इन सब के बेसिस पे प्रॉफिट बना सके। जब आपका RSI divergence और प्राइस दोनों सेम डायरेक्शन में रहता है तो यहाँ पे बिगनर्स और छोटे मोटे ट्रेडर भी आसानी से बता सकते हैं कि प्राइस का रिएक्शन कैसा होगा और हमें यहाँ पे क्या करना। और उस पार्टिकुलर सिचुएशन में जो चीज़ सबको पता रहता है, प्रॉफिट बनाना डिफिकल्ट होता है। प्रॉफिट बनेगा आपको इसी सिचुएशन में जहाँ पे मोस्टली लोग क्या होते हैं, मोस्टली लोग ट्रैप होते हैं और आपको ये समझ के यहाँ पे ट्रैप से बचना है। तो यहाँ पे आपको मल्टीपल बेनिफिट होता हुआ दिखेगा, आप ट्रैप से बच सकते हैं। और जहाँ पे मैक्सिमम लोग लॉस करते हैं वहाँ पे आप लॉस के जगह पे क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं। और यही सबसे सुटेबल टाइम होता है जहाँ पे आप प्रॉफिट बना सकते हैं। तो यही चीज़ हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं, तो चलिए देखते हैं और समझते हैं। तो इसके अलावा यहाँ पे और भी रिलेशन हो सकता है, आपका प्राइस अप साइड की तरफ जा सकता है और RSI का DIVERGENCE नीचे साइड की तरफ जा सकता है, या फिर RSI का DIVERGENCE आपका ऊपर साइड की तरफ हो, प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ हो, या फिर RSI का DIVERGENCE फ्लैट हो, प्राइस आपका अप साइड या डाउन साइड जा रहा है। तो इन सारे डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में आपको क्या ट्रेडिंग डिसीजंस लेना है, कैसे ट्रेड लेना है, उन सब के ऊपर हम इस वीडियो में एक एक एग्जांपल के थ्रू बताने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे हम बहुत सारा एग्जांपल लेंगे, इसलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि ये सारा जो कॉन्सेप्ट है, ये सारा कॉन्सेप्ट आपको कोई नहीं बताएगा और यही सारा कॉन्सेप्ट मैटर करता है जो कि आपको ट्रेडिंग डिसीजंस को इंप्रूव कर सकता है, ट्रेडिंग डिसीजंस के एक्यूरेसी लेवल को बढ़ा सकता है और आपको प्रॉफिट बना के दे सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये आपका HDFC bank का आवरली चार्ट है। इसका आप इस्तेमाल किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं, five minute, ten minute, fifteen minute, thirty minute, one hour, one day, one week, one month, किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे हम भी डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम में इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम HDFC bank के आवरली चार्ट में आ गए। अब यहाँ पे यही सिचुएशन मैं आपको एक्सप्लेन किया था। यहाँ पे क्या हो रहा है, RSI का जो DIVERGENCE है, जो इंक्लिनेशन है, वो नीचे साइड की तरफ जा रहा है। अब RSI क्या बताता है, RSI हमें बायर्स और सेलर्स के स्ट्रेंथ को इंडिकेट करता है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, RSI दिखा रहा है कि स्ट्रेंथ जो है वो धीरे-धीरे कम हो रहा है, लेकिन प्राइस आपका नीचे जाने का नाम नहीं ले रहा, प्राइस आपका एक फ्लैट लाइन बना रहा। मतलब क्या हो रहा है, मतलब यहाँ पे ये है, ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन फेज हो सकता है। डिस्ट्रीब्यूशन फेज कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे जो बड़े-बड़े ट्रेडर्स होते हैं वो यहाँ पे डंप करते हैं, और वो जब डंप करते हैं तो प्राइस को ज़्यादा नीचे जाने नहीं देते हैं, और उसका हिंट हमें RSI दे रहा है। तो यही परफेक्ट टाइम रहता है जहाँ पे आपको भी क्या करना है, डंप करना, जो भी आपने बाई किया है उसको डंप करना, यानी उसको आपको सेल करना और यहीं पे प्रॉफिट बुक करके आपको मार्केट से निकलना होता है। तो अगर आप स्टॉक मार्केट में ट्रेड करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, एंट्री और एग्जिट पॉइंट, यानी आपको सही टाइम पे एंट्री लेना भी है और सही टाइम पे एग्जिट भी करना। अगर आप एंट्री या एग्जिट लेने में देर करेंगे तो आप अच्छे खासे नुकसान में रह सकते हैं। और ये हमें बता रहा है कि यहाँ पे परफेक्ट टाइम है क्या करने का, एग्जिट करने का, लॉन्ग पोजीशंस। और यहाँ पे शॉर्ट पोजीशंस नहीं लेना, हमें वेट करना है। और शॉर्ट पोजीशंस लेना कब है उसका भी आइडिया PRICE ACTION और RSI के बेसिस पे हमें मिल जाएगा। तो चलिए हम थोड़ा सा चार्ट को आगे साइड की तरफ ले चलते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हमने RSI का भी जो लोअर पॉइंट है उन सबको ज्वाइन करते हुए एक लाइन ड्रॉ किया। अब जैसे ही RSI इस लाइन को ब्रेक करके नीचे आएगा, और सेम चीज यहाँ पे हमने प्राइस में भी किया, इस सबको लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। जब RSI इसको ब्रेक करके नीचे आएगा उसी टाइम में देखेंगे कि इसको भी ये ब्रेक करके नीचे आना चाहिए। अब देखिए दोनों लगभग आपका सेम टाइम पे ही नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट दे रहा, मतलब क्लियर कट है कि ये कैंडल क्लोज होने के बाद अगला कैंडल जैसे ही ओपन होगा, यहाँ पे क्या होगा मेरा, इस पॉइंट पे सेल साइड की तरफ हमारा एंट्री होगा। यानी वो सबसे पहले आपको सही टाइम पे एग्जिट करवा दिया, यानी सही टाइम पे आपको प्रॉफिट बुक करवा दिया। उसके बाद यह भी बताया कि सही टाइम क्या है वापस से एंट्री लेने का, वापस से सेल करने का, ये सही टाइम है वापस से सेल करने का। और जो भी लोग यहाँ पे सेल किए होंगे प्राइस आपका अच्छा खासा नीचे साइड की तरफ गया और वहाँ पे उनको अच्छा खासा प्रॉफिट मिला होगा। और इसके बाद देखिए RSI का DIVERGENCE भी आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा और RSI का DIVERGENCE जैसे ही स्ट्रेट हुआ तो यहाँ पे वापस से क्या कर सकते हैं, हम अपना जो बाई पोजीशन है वो एग्जिट कर सकते हैं और यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब आपका एंट्री पॉइंट हो गया। अब स्टॉप लॉस टारगेट प्राइस क्या रखेंगे, तो टारगेट प्राइस के लिए आप RSI को भी यूज कर सकते हैं। इसका जैसे बॉटम आया और लाइन स्ट्रेट हुआ तो वहाँ पे आप एग्जिट कर सकते हैं। और स्टॉप लॉस जो इसका हाईएस्ट पॉइंट है ये आपका एज ए एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। और उसके बाद आप आगे देख सकते हैं जैसे RSI फ्लैट हुआ वो थोड़ा बहुत रुका, वापस से नीचे गिरना स्टार्ट हुआ, लेकिन आप चाहो तो इसी पॉइंट पे प्रॉफिट बुक करके यहाँ से एग्जिट कर सकते हो। तो ये तो हो गया पहला एग्जाम्पल जहाँ पे क्या है, PRICE ACTION आपका फ्लैट है, प्राइस आपका एकदम स्ट्रेट लाइन फॉर्मेशन कर रहा है यानी फ्लैट है, और RSI का DIVERGENCE नीचे साइड की तरफ जा रहा है। मतलब क्या है कि यहाँ पे हमें डिस्ट्रीब्यूशन फेज देखने को मिल रहा है, ये डंपिंग फेज चल रहा है जहाँ पे शेयर्स बड़े-बड़े ट्रेडर्स के द्वारा डंप किया जा रहा है। तो यहाँ पे अब हम दूसरा एग्जाम्पल पे आते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे जो आपका प्राइस है वो आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है, यानी प्राइस का जो DIVERGENCE है वो आपका इस तरीके से नीचे साइड की तरफ है, लेकिन RSI का जो DIVERGENCE है वो देख सकते हैं यहाँ से अगर हम करें तो स्लाइटली आपका अप साइड की तरफ है, यानी RSI का DIVERGENCE आपका इस तरीके से अप साइड की तरफ है और प्राइस का DIVERGENCE आपका नीचे साइड की तरफ है, यानी यहाँ पे भी दोनों एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। RSI बोल रहा है कि भाई तुम ऊपर चलो, प्राइस बोल रहा है कि हम ऊपर नहीं, हम यहाँ पे नीचे साइड की तरफ जाएंगे। अब यहाँ पे क्या होगा, दो ही चीज हो सकता है, आइदर प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकलेगा या फिर RSI divergence आपका नीचे साइड की तरफ जाएगा। तो यहाँ पे हम दोनों सिचुएशन के लिए तैयार रहेंगे और दोनों के लिए हमारे यहाँ पे ट्रेंड लाइन थोड़ा बहुत हेल्प करेगा। अगर यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकलता और इसके ऊपर क्लोजिंग देता है कोई भी कैंडल, तो फिर यहाँ पे हमें अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट मिलेगा, फिर ये हमारा क्या बन जाएगा, बाई साइड की तरफ ये हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। क्लियर हो गया। उसके बाद आइदर आपका RSI नीचे साइड की तरफ जाएगा, और अगर आपका RSI नीचे साइड की तरफ गया है तो यहाँ पे भी हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखा है, यहाँ पे भी हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखा है, इसके नीचे क्लोजिंग देगा तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। और यहाँ पे हुआ क्या, प्राइस आपका अप साइड की तरफ नहीं निकला, RSI आपका नीचे साइड की तरफ आना शुरू हो गया, और यहाँ पे जो हम लो को ज्वाइन किए थे उस लो को ब्रेक करके नीचे आया, और यहाँ भी ये कैंडल इस लो को ब्रेक करके नीचे आया, और जैसे ही नीचे आया यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अल्टीमेटली क्या है, अब देखिए इसके बाद क्या हुआ, प्राइस भी नीचे जा रहा और RSI का DIVERGENCE भी नीचे जा रहा है, यानी RSI भी नीचे जा रहा। तो दोनों को एक साथ आना है, लेकिन कुछ पार्टिकुलर टाइम के लिए दोनों अलग-अलग रिएक्ट करता है और उसी को आपको अर्ली आइडेंटिफाई करना है। इसको आपको मैनुअली आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, इसके लिए कोई स्कैनर अवेलेबल नहीं है। आप जो भी चार्ट को देखते हैं उसमें आप ये सारा कुछ फाइंड कर सकते हैं कि RSI का DIVERGENCE और प्राइस दोनों के बीच में रिलेशन नहीं है, दोनों एक दूसरे का अपोजिट रिएक्ट कर रहा है, तब आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है और इस तरीके से आपको सारा कुछ आइडेंटिफाई करना है। तो यहाँ पे जो सिचुएशन हमने आइडेंटिफाई कर लिया, अब यहाँ पे हम दोनों सिचुएशन के लिए रेडी थे। प्राइस नीचे गया तो हम सेल साइड की तरफ गए और प्राइस अगर ऊपर जाता तो हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ जाते हैं। तो सेम तरीके से यहाँ पे हम और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे अब हम निफ्टी पे आते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम निफ्टी के 30 मिनट के टाइम फ्रेम को ले रहे हैं। मैंने बोला ही था इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं और यहाँ पे भी दो एग्जाम्पल हमारे सामने हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल, चार्ट थोड़ा सा छोटा है, इसको मैं एडजस्ट कर लेता हूँ, एक एक करके बताता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, प्राइस इस हाई और इस हाई को ज्वाइन करें तो लगभग आपका क्या बना रहा, एकदम फ्लैट लाइन बना रहा, यानी एकदम स्ट्रेट लाइन का फॉर्मेशन कर रहा है। जबकि अगर हम RSI को देखें, सेम पॉइंट पे इस हाई और इस हाई को ज्वाइन करें तो RSI का DIVERGENCE यहाँ पे क्या है, नीचे साइड की तरफ है, मतलब प्राइस फ्लैट है और RSI का DIVERGENCE नीचे साइड की तरफ है, यानी यहाँ पे स्ट्रेंथ कम हो रहा है। अब स्ट्रेंथ कम होने का क्या मतलब है कि यहाँ से प्राइस को नीचे साइड की तरफ जाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, यानी तो RSI का DIVERGENCE आपका ऊपर साइड की तरफ आएगा। तो यहाँ पे अगर ये ऊपर साइड की तरफ निकलता और RSI का DIVERGENCE भी ऊपर मुड़ता है तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे, लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी कम दिखती है। अब देखिए इसका जो DIVERGENCE वो नीचे साइड की तरफ जा रहा है तो नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट देने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे हम इसके लोएस्ट पॉइंट को भी ज्वाइन किया और यहाँ पे भी हमने इसके लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। और इस पार्टिकुलर सिचुएशन में देखिए इसको ब्रेक करके नीचे आया और RSI divergence भी जो हमारा बॉटम लाइन था उसको ब्रेक करके नीचे आया। तो जैसे ही ये कैंडल क्लोज हुआ, अगला कैंडल ओपन होते ही यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ यहाँ पे हम एंट्री लेंगे, ठीक है। तो सेल साइड की तरफ यहाँ पे आप क्लियर कट एंट्री ले सकते हैं। एसएल जो मैंने बोला था इसका हाईएस्ट पॉइंट ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो टारगेट प्राइस देख सकते हैं, यहाँ से आपका RSI divergence नीचे गिरना स्टार्ट हुआ, यहाँ पे फ्लैट हुआ, यानी ये फ्लैट हुआ आपका इस पॉइंट पे और यहाँ प्राइस भी फ्लैट हुआ है। तो यहाँ पे आप चाहो तो इसको एज अ टारगेट इस्तेमाल कर सकते हो, यानी तो आप यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी यूज कर सकते हो, वो भी आपको यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट देता हुआ दिख सकता है। तो बहुत सारा मेथड है, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है कि टारगेट स्टॉप लॉस या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बस यहाँ पे आपको ये कॉन्सेप्ट समझना है RSI और PRICE ACTION के बीच में। तो यहाँ पे एक और एग्जाम्पल हमने देखा था, उसको भी यहाँ पे हम स्टडी कर लेते हैं। अब देखिए इस वाले एग्जाम्पल में क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए अब आपका प्राइस क्लियर कट अप साइड की तरफ जा रहा है, यानी प्राइस यहाँ पे ऊपर जा रहा है, लेकिन RSI divergence आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है। मतलब यहाँ पे क्लियर है कि आइदर RSI यहाँ से ऊपर साइड की तरफ आएगा या नहीं तो प्राइस यहाँ से नीचे साइड की तरफ जाएगा। यही दो कंडीशन हो सकता है अगर RSI और प्राइस को फॉलो करना है तो, और अल्टीमेटली दोनों आपको एक साथ चलता हुआ दिखता ही है। तो यहाँ पे हम तैयार रहेंगे, आइदर प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकलेगा या नहीं तो प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा। और यहाँ पे भी RSI में भी दो ही कंडीशन हो सकता है, या फिर RSI divergence यहाँ से ऊपर निकलेगा या फिर नीचे जाएगा। लेकिन अगर हम RSI divergence को देखें तो ये आपका ऑलरेडी काफ़ी हाई पे है, अब यहाँ से और ऊपर साइड की तरफ जाना थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबल पाथ क्या होगा, नीचे साइड की तरफ जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना प्रोबेबिलिटी गेम भी खेल सकते हैं कि क्या प्रोबेबिलिटी है अप साइड की तरफ जाने का या फिर डाउन साइड की तरफ जाने का। अगर यहाँ पे ऐसा कुछ बन रहा है तो इसके बाद कितना नीचे जाएगा, थोड़ा सा नीचे जाने के चांसेस है, लेकिन ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे ऑलरेडी आपका अप साइड की तरफ है तो यहाँ से नीचे जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो क्या होगा, यहाँ पे हम इनके बॉटम को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया और यहाँ पे भी बॉटम को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। उसके बाद प्राइस आपका ब्रेक करके नीचे साइड की तरफ गया और इसी लेवल पे, यानी यहाँ पे मेरा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट, और यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। ये जो लेवल है ये एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट क्या बोला था, यहाँ पे गिर रहा है, यहाँ यहाँ पे स्ट्रेट लाइन बनाया, यानी इस पॉइंट पे हमारा टारगेट होगा जहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर देंगे। तो यहाँ पे सारा कुछ क्लियर कट है, entry point, stop loss, target सारा कुछ वेल डिफाइन है और क्लियर कट आपको यहाँ पे पता चल रहा है। तो यहाँ पे हम कुछ और एग्जांपल देख लेते हैं। अब हम यहाँ पे विप्रो पे आते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या कुछ हो रहा है, सेम सिचुएशन है, प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है और RSI divergence नीचे साइड की तरफ जा रहा है और आरएसआई जो है वो आपका अपसाइड की तरफ ज़्यादा है, तो इसका जो आगे का डेवलपमेंट होगा वो नीचे साइड की तरफ होने के चांसेस ज़्यादा है और नीचे साइड की तरफ हुआ है और प्राइस भी यहाँ पे आपका नीचे साइड की तरफ गिरा, जो पिछला एग्जांपल था वही यहाँ पे रिपीट होता हुआ दिखा है। तो ये सारा कुछ आपको मैनुअली फाइंड करना पड़ेगा, जो भी स्टॉक्स को अपने वॉच लिस्ट में रखते हैं उसको आप देखिए और नीचे आप आरएसआई भी इस्तेमाल कीजिए। और आरएसआई का लेवल पे आपको नहीं जाना, इस पर्टिकुलर लेवल के नीचे जाता है तो ओवरसोल्ड ओवरबॉट उस पर नहीं जाना, आपको देखना है कि इसके हाई को और इसके हाई को ज्वाइन करना है, यानी PRICE ACTION जो दिखा रहा हाई को ज्वाइन कीजिए और सेम टाइम पे आरएसआई जो हाई बना रहा है इन सबको ज्वाइन कीजिए। अगर दोनों सेम डायरेक्शन में है तो कोई दिक्कत नहीं है, दोनों अपोजिट है, मतलब यहाँ पे हमें अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी मिला और उस अपॉर्चुनिटी का आप फायदा उठा सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम अगला एग्जाम्पल देखते हैं, वो है आपका वेदांता का। वापस है वेदांता के आवरली चार्ट में यहाँ पे हम आ गए हैं। अब यहाँ पे देखिए सेम है, प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है और RSI divergence आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है और यहाँ पे हम बॉटम को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ किए और यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन ड्रॉ की। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका ब्रेक करके नीचे आया और सेम टाइम पे आपका RSI divergence भी प्राइस को ब्रेक करके नीचे साइड की तरफ आया है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट सेल साइड की तरफ और ये एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट मैंने क्या बोला था, RSI divergence जहाँ पे फ्लैट लाइन बनाएगा वहाँ पे प्रॉफिट बुक करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा फ्लैट लाइन इस पर्टिकुलर टाइम पे बना है तो यहाँ पे चाहो तो प्रॉफिट बुक कर सकते हो, नहीं तो यहाँ पे सटीक बना है तो यहाँ पे चाहो तो आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। दो टाइम पे आप चाहो तो प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। प्रॉफिट कभी छोटा या बड़ा हो सकता है, लेकिन इसके फ्लॉप होने के चांसेस बहुत कम है। इसका एक्यूरेसी भी आप यहाँ पे 70% टू 80% के रूप में काउंट कर सकते हैं। तो हाई एक्यूरेसी लेवल वाला स्ट्रेटजी है जिसमें आप इंट्राडे में भी ट्रेड कर सकते हैं, बीटीएसटी भी ट्रेड कर सकते हैं और शॉर्ट टर्म के लिए डिलीवरी ट्रेड या फिर ऑप्शंस ट्रेड भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं यह कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और इससे पहले भी हमने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अगर आपने वो वीडियो भी नहीं देखा तो वो वीडियो भी जरूर देख लीजिए, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं इसके पीछे जो भी कॉन्सेप्ट है सारा कुछ समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी डाउट या कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।